Bakra Eid special में आज हम बनाएंगे malai kofta और ये ग्रीन malai kofta हैं जिनको हम बिना फूड कलर के नेचुरल सी ग्रीनिश शेड में तैयार करेंगे, क्योंकि फूड कलर इनमें बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल सा लगेगा। इसके अलावा इन कोफ्तों के हवाले से एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट और बहुत ही यूज़फुल टिप्स भी आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। चलिए स्टार्ट करेंगे रेसिपी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Sadia Uzair, welcome back to Sadia Uzair's Kitchen. Recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कोफ्तों के लिए अब यहाँ पर मैंने 500 ग्राम मटन का कीमा लिया है। आप बोनलेस बीफ या बोनलेस मटन भी ले सकते हैं। इसके अलावा बोनलेस चिकन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कोफ्ते बनाने के लिए सबसे जो अहम और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, कीमा बिल्कुल बारीक पिसा हुआ, बिल्कुल मैश हुआ हुआ कीमा लेना होता है। अगर हम मोटे कीमे का इस्तेमाल करते हैं तो कोफ्ते बनाने के बाद कोफ्तों की शेप ख़राब हो जाती है और यही वजह है कि कोफ्ते बनाने के लिए चॉपर का इस्तेमाल लाजमी होता है। लेकिन अगर आप चाहें तो आप फिर बाज़ार से भी कीमे को अच्छे से पिसवा सकते हैं। तो कीमे को चॉपर में डाल देंगे और साथ ही एक बड़े साइज़ की प्याज को इस तरह से बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करेंगे और हाथ से अच्छे से निचोड़ कर प्याज का एक्स्ट्रा पानी निकाल कर चॉपर में ही इसको शामिल कर देंगे। साथ ही इसमें शामिल करेंगे एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चाय का चम्मच या हस्ब ज़ायका नमक, आधा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर, तीन खाने के चम्मच भुने हुए चनों का पाउडर, या आप इसकी जगह पर तीन खाने के चम्मच बेसन भी शामिल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें बेसन शामिल करें तो फिर बेसन को पहले आप तवे पर ड्राई रोस्ट कर लें। इसके अलावा इसमें जाएगा हरा धनिया, पुदीना और चार से पाँच हरी मिर्चें। अपने टेस्ट के मुताबिक मिर्चें आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब आती है उस सीक्रेट इंग्रेडिएंट की बारी। कोफ्तों में एक अच्छा सा फ्रेश ग्रीन कलर आए तो इसके लिए इसमें हम शामिल करेंगे थ्री फोर्थ कप उबले हुए मटर। लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इसको हम सिर्फ कलर के लिए शामिल करेंगे। अगर मटर का सीज़न नहीं है या मटर अवेलेबल नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने ये फ्रोज़न मटर लिए हैं, लेकिन मटर फ्रेश हो या फ्रोज़न हो आपने बॉईल करके ही शामिल करने हैं ताकि कीमे में अच्छे से मिक्स हो जाएं। ग्रीन कोफ्तों में कलर के लिए अगर हम सिर्फ धनिया, पुदीना और हरी मिर्चों का इस्तेमाल करते हैं तो पकने के थोड़ी देर के बाद उनका कलर काला सा हो जाता है। लेकिन अगर हम ये उबले हुए मटर शामिल करेंगे तो कोफ्तों का कलर काला नहीं पड़ेगा, बल्कि फ्रेश ग्रीन सा रहेगा और साथ ही साथ कोफ्ते सॉफ्ट भी बनेंगे। इसके अलावा इसमें शामिल करेंगे एक अंडा और सारी चीज़ों को अच्छे से चॉप कर लेंगे। तो चॉप करने के बाद यहाँ पर आप देखें कीमे के मिक्सचर का जो कलर है कितना फ्रेश ग्रीन है। पकने के बाद भी ये इसी तरह ही रहेगा, काला नहीं पड़ेगा। देखिए इस तरह से बिल्कुल पेस्ट की तरह इसको बारीक पीसना है। तो अब इस मिक्सचर से कोफ्ते तैयार कर लेंगे। कोफ्तों का साइज़ जो भी आप रखना चाहते हैं, छोटा या बड़ा, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रख सकते हैं। बस कोफ्ते तैयार करते वक्त एक बात का जो ख्याल करना होता है, इसकी बाइंडिंग हमें बहुत अच्छे से करनी होती है, वरना पकने के बाद इनमें क्रैक्स पड़ जाते हैं। तो यहाँ पर इस सारे मिक्सचर से मैंने कोफ्ते तैयार कर लिए हैं और अब चलते हैं हम इसके अगले स्टेप की तरफ।
तो अगले स्टेप में यहाँ पर अब हम एक कढ़ाई में या कुकिंग पैन में डालेंगे चार से पाँच खाने के चम्मच ऑयल और इसमें शामिल करेंगे कुछ साबित गरम मसाले, जिसमें है एक चाय का चम्मच साबित ज़ीरा, एक चाय का चम्मच साबित काली मिर्च, एक जावित्री का टुकड़ा, एक काली बड़ी इलायची, सात से आठ सब्ज़ इलायची, सात से आठ लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा। बस एक आधे मिनट के लिए हल्का सा ही इनको ऑयल में फ्राई करना है। और थोड़ी सी देर के बाद इसमें शामिल कर देंगे एक बड़े साइज़ का प्याज इस तरह से स्लाइस करके। बस इस पॉइंट पर प्याज को भी हमें हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई करना है, इस पर कलर नहीं आने देना। प्याज जब हल्के से ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे तो फिर इसमें हम शामिल कर देंगे डेढ़ खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब थोड़ी देर के लिए इसको भी फ्राई कर लेंगे। आप इसमें साबित अदरक लहसुन भी शामिल कर सकते हैं, फिर आप उसको प्याज के साथ ही ऐड कर दें। लहसुन को फ्राई करने के बाद इसमें शामिल करेंगे बारह से पंद्रह बादाम, पाँच से छः हरी मिर्चें और ग्रेवी में भी एक अच्छा सा ग्रीन कलर आए तो इसमें भी हम आधा कप मटर शामिल करेंगे। और अगेन कि हम सिर्फ कलर के लिए ऐड कर रहे हैं, ऑप्शनल है, मटर नहीं है या इनका सीज़न नहीं है तो फिर आप मत ऐड करें। तो मटर शामिल करके थोड़ी सी देर तक भूनने के बाद अब इसमें हम शामिल कर देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ा सा पुदीना। लेकिन इसको हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना वरना ये काला सा हो जाएगा। बस हल्का सा इसको एक आधे मिनट के लिए मिक्स ही करेंगे। इसके बाद अब हम फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसको पैन में से निकाल लेंगे। अब पहले इसको अच्छे से रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे और फिर उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करके इसको ब्लेंड कर लेंगे और ब्लेंड करने के बाद देखें इस तरह का एक पेस्ट तैयार हो जाएगा। इसके बाद दोबारा से पैन में डालेंगे वन फोर्थ कप घी या ऑयल, जो भी आप इस्तेमाल करते हैं ले सकते हैं, और घी में ये ब्लेंड किया हुआ पेस्ट शामिल कर देंगे। एक बार इसको मिक्स कर लेंगे और साथ ही इसमें कुछ स्पाइसेस भी जाएंगे। वन फोर्थ टी स्पून इसमें शामिल करेंगे जायफल पाउडर, जावित्री इसमें हमने पहले शामिल कर दी थी। एक चाय का चम्मच या अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें शामिल करेंगे काली मिर्च का पाउडर, एक चाय का चम्मच भुना और कुटा हुआ ज़ीरा और हस्बे ज़ायका टेस्ट के मुताबिक इसमें नमक शामिल करेंगे। इसके बाद इसमें अच्छे से फेंट कर थ्री फोर्थ कप दही शामिल करेंगे। अब इसके नीचे हमें फ्लेम को मीडियम रखना है और इसी तरह से लगातार हिलाते हुए इस मसाले की भुनाई करनी है। चम्मच इसमें हमें लगातार इसलिए चलाना है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी नीचे लग सकता है, तो इसलिए इस बात का ख्याल करते हुए मसाले की भुनाई करेंगे। यहाँ पर इसको भूनते हुए तकरीबन तीन चार मिनट हो गए हैं और थोड़ा थोड़ा सा ऑयल भी इसके ऊपर आ गया है। इस पॉइंट पर इसको भून कर हमें ज़्यादा ड्राई नहीं करना। बस अब इसमें हम शामिल कर देंगे कोफ्ते। कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट हैं, एहतियात के साथ शामिल करेंगे ताकि इनकी शेप ख़राब ना हो। तो अभी हमने इसमें बिल्कुल भी चम्मच नहीं चलाना क्योंकि कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट हैं, टूट सकते हैं। अब इसके नीचे हम फ्लेम को बिल्कुल हल्का कर देंगे, जैसे कि दम वाली आंच होती है, ताकि ये नीचे भी ना लगे। और इस तरह से ऊपर से मुकम्मल इसको कवर करके हल्की आंच पर इसको पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे ताकि कोफ्ते सॉलिड हो जाएं।
तो पाँच से छः मिनट हो गए हैं यहाँ पर कोफ्तों को पकते हुए। अब इनकी हमें अच्छे से भुनाई करनी है क्योंकि कोफ्ते यहाँ पर बिल्कुल सॉलिड हो चुके हैं। अब इनमें हम चम्मच चलाएंगे तो ये टूटेंगे नहीं। तो चार पाँच मिनट तक या इतनी देर तक इसकी भुनाई करेंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट हो जाए। देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है। अब इसमें हम पानी शामिल करेंगे ताकि कोफ्तों को अच्छे से पका सकें। यहाँ पर मैंने इसमें तकरीबन डेढ़ कप पानी शामिल किया है। मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे देखें ये पकने लग गए हैं। अब इसको हम मुकम्मल कवर कर देंगे और फ्लेम को इसके नीचे बिल्कुल हल्का कर देंगे। हल्की आंच पर इसको बीस से पच्चीस मिनट के लिए पकने देंगे। तो पंद्रह बीस मिनट हो गए हैं यहाँ पर इनको पकते हुए। आप देखें इसका ऑयल भी ऊपर सेपरेट हो गया है। तो अब इसको मज़ीद ड्राई करने से पहले जितना भी इसके ऊपर एक्स्ट्रा ऑयल है इसको हम चम्मच की मदद से एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे, क्योंकि कोफ्तों को ड्राई करने के बाद इसमें हमने क्रीम शामिल करनी है और जब हम इसमें क्रीम शामिल करेंगे तो ये सारा ऑयल एकदम से गायब हो जाएगा। तो थोड़ा सा ऑयल इसमें मैंने रहने दिया है ताकि ये नीचे ना लगे, क्योंकि इसको अभी हमें ड्राई करना है। और ये सेपरेट किए हुए ऑयल को अभी एक साइड पर रख देंगे और कोफ्तों को थोड़ी देर के लिए मज़ीद पकाएंगे ताकि जितना भी इसमें एक्स्ट्रा मॉइस्चर या पानी है वो ड्राई हो जाए। तो कोफ्तों में जब एक्स्ट्रा पानी ड्राई हो जाएगा तो फिर इसमें शामिल कर देंगे एक चाय का चम्मच मेथी। यहाँ पर कोफ्ते बहुत अच्छे से पक भी चुके हैं। मेथी को बस मिक्स करेंगे और साथ ही इसमें शामिल कर देंगे एक कप क्रीम। अब अगर आपकी क्रीम थोड़ी सी थिक है तो फिर आपने कोफ्तों को इतना ड्राई नहीं करना, थोड़ा सा मॉइस्चर इसमें रहने देना है। बस लास्ट में जो ग्रेवी की थिकनेस होनी चाहिए उसको हमें बैलेंस करना है। इसके अलावा जो एक बात का आपने और ख्याल करना है, क्रीम आपने इसमें तभी शामिल करनी है जब आपने कोफ्तों को सर्व करना है। जैसे कि अगर कोई दावत है तो कोफ्ते तैयार करके आप पहले से रख सकते हैं, लेकिन क्रीम शामिल करने का जो यहाँ से ये प्रोसेस है ये आपने तभी करना है जब आपने कोफ्तों को फ्रेश फ्रेश सर्व करना है। बस क्रीम शामिल करें, अच्छे से इनको तेज़ गर्म करें और फ़ौरन से सर्व कर दें। इसके अलावा अगर यहाँ पर आप ग्रेवी की थिकनेस देखें तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। इन केस अगर आपसे ग्रेवी ज़्यादा थिक हो जाती है तो फिर आप इसमें थोड़ी सी ज़्यादा क्रीम शामिल कर दें या फिर थोड़ा सा दूध शामिल करके ग्रेवी की थिकनेस को बैलेंस कर सकते हैं। और लास्ट में डिश आउट करने के बाद जो ऑयल हमने सेपरेट किया था वो इसके ऊपर डाल देंगे। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है कोफ्तों की। I am sure आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो कोफ्तों की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत ही क्रीमी, सॉफ्ट और परफेक्ट कोफ्ते तैयार हुए हैं। मेरी रिकमेंडेशन पर आपने इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना है। तो जाते जाते वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। रेसिपी ट्राई करें तो फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।